22 जून 2023 प्रातः मुरली उम्शांती बाप दादा मधुबन मीठे बच्चे दिल से बाबा बाबा कहते रहो तो अपार खुशी रहेगी यह मुख से कहने की बात नहीं अंदर में सिम्रन चलता रहे तो सब कलहकलेश मिच जाएंगे प्रशना कई बच्चे कहरे बाबा मेरा मन मूझदा है उलजन रहती है तो बाबा उन्हें कौनसी शिक्षा देदे हुए खुशी में रहने की युकती बता रहे हैं उत्तर बाबा कहते बच्चे तुम यह शब्ध ही रांग बोलते हो मन मूझता है यह कहना ही गलत है बाब से बुध्धियोग तूटता है तब बुध्धी भटक जाती है उदासी आ जाती है इसलिए बाबा युकती बताते अपना चाट रखो अंदर में बाबा बाबा सिम्रन करते रहो हर कदम पर श्रीमत लो तो उलजन समाप्थ हो जाएगी गीत बनवारी रे जीने का सहारा ओम शान्ती निराकार भगवानुवाच निराकार बच्चो प्रती निराकार भगवानुवाच किस द्वारा इस लोन लिये हुए तन द्वारा समझाया गया है निराकार परमपिता परमात्मा का कोई शारिरिक नाम नहीं है बाकी जो भी मनुष्य मात्र है उनका शारिरिक नाम पढ़ता है उस नाम से बुलाया जाता है यहां फिर निराकार बाप निराकार बच्चों को कहते हैं कि इस शरीर को भूल जाओ तुम आत्माओं को यह शरीर छोड़ मेरे पास आना है अभी तुमको इस मृत्यू लोक में जन्न नहीं लेना है वह लौकिक माम बाप शारिरिक संबंध में लाते हैं यह तुम्हारा फलाना है और पारलौकिक बाप कहते हैं हम निराकार हैं जिसको परमपिता परमात्मा कहा जाता है तुम भी निराकार आत्मा हो इस शरीर का आधार लिया है, तुम्हारा अपना शरीर है, हमारा यह शरीर उधार लिया हुआ है, अभी तुम मुझ बाप को याद करो, मैं तुम आत्माओं का निराकार बाप हूँ, कभी कभी कोई बच्चे कहते हैं, हमारा मन मूजता है, मन को खुशी नहीं है अरे, मन अक्षर क्यों कहते हो? बोलो बाबा, हमको क्यों भूल जाता है? बाबा जो हमको स्वर्ख के लिए लायत बनाते हैं, उनको हम क्यों भूलते हैं? शरीर का भान छोड़ देही अभिमानी बनो बाबा कहते हैं अब तुमको वापिस आना है, मुझे याद करो निराकार बाबा निराकार आत्माओं को कहते हैं, बाबा बाबा करते रहो यहाँ बाप है और माता फिर है गुप फादर के साथ माता तो जरूर चाहिए ना दुनिया में कोई को पता नहीं बाप इनके द्वारा मुखवन्शावली बनाते हैं तब उनको फादर कहते हैं फिर मदर कहा? जगत अंबा को नहीं कहेंगे जगत अंबा तो निमित है संभालने लिए क्योंकि यह मेल होने के कारण संभाल न सके इसलिए जगत अंबा है उनकी भी मा यह है ब्रहमा बडी मा है यह सब हैं ब्रहमा कुमार कुमारिया वह कहते हैं मात पिता तो यह बाप बैट समझाते हैं यह कोई साधू संत का काम नहीं बाप स्वर्ग की स्थापना करते हैं माया रावण नर्ग बनाने लग पड़ती है बाप सुख देते हैं, माया दुख देती है यहां है ही सुख दुख का खेल और है भारत के लिए भारत हीरे जैसा था अब कौडी जैसा बन पड़ा है भारत में पवित्र ग्रिहस्त धर्म था, जिनों के चित्र है लक्ष्मी नारायन का राज्य था परंतु वह कब स्थापन हुआ यह कोई जानते नहीं कल्प की आयू लाखो वर्ष कह देते हैं तुम बच्चों को समझाया जाता है पाँच हजार वर्ष पहले इन लक्ष्मी नारायन का राज्य था फिर लक्ष्मी नारायन दी फरस्ट, सेकेंड, थर्ड चलते हैं आठ गद्या चलती हैं फिर चंद्रणशी में बारह चलती हैं दिनायस्टी होती है ना मुगलों की डिनायस्टी, सिखों की डिनायस्टी बच्चों को समझाया जाता है पाँच हजार वर्ष पहले भारत में एक ही लक्ष्मी नारायन का राज्य था वर्ड आल्माइटी अथौरिटी गवर्मेंट थी वहाँ बाप ही बनाते हैं भारतवासी मांगते भी यहाँ है अभी तो राजाई है नहीं, न किंक्वीन है यहाँ है ही प्रजा का प्रजा पर राज्य, शर्भंगुर का इनमें कोई सुख नहीं जितना समय पास होता जाता, दुख जास्ती होता जाएगा इनको म्रिगत्रिश्ना समान सुख कहा जाता है शास्त्रों में द्रोपदी और दुर्योधन का एक मिसाल भी है वास्तव में ऐसे है नहीं यहाँ सब बाते बैठ बनाई है है यहाँ रून्य, मरुस्थल के पानी मिसल राज राज मिला है तो और ही दुखी होते जाते है ब्रिटिश गवर्मेंट के समय इतना दुख नहीं था बहुत सस्ताई थी अभी तो हर चीज की कितनी महंगाई हो गई है फैमन, अकाल, मूसलाधार बरसात, अर्थकवेक आदी यह सब सामने आएंगे मनुश पानी के लिए हैरान होंगे अभी तुम बच्चे अपना तनमंधन भारत को स्वर्ब बनाने की सेवा में स्वाहा करते हो बाप को मदद करते हो बाप फिर वर्ल्ड अल्माइटी अथॉरिटी, वन गवर्मेंट, वन राज्य स्थापन करते है हाकार के बाद फिर जयजयकार होना है जो विनाश का साक्षात कार किया है, वह प्राक्टिकल इन आंखो से देखना है तो बाप बैट समझाते हैं, तुम अपने को आत्मा समझो बाबा के बच्चे हैं, बाबा बाबा करते रहो मन मूझता है, मन में खुशी नहीं है, यह मन अक्षर निकाल दो बाबा को याद नहीं करेंगे तो फिर खुशी कैसे होगी? अपने आपको न जानने के कारण ही दुखी होते हैं तुम मन अक्षर क्यों कहते हो? अरे तुमको बाप याद नहीं पड़ता बाप को भूल जाते हो क्या? लौकिक बाप के लिए कभी कहते हो क्या हमको याद नहीं पड़ता है? छोटे बच्चे को भी सिखलाया जाता है, यहां माम बाप है यहां बेहत का बाप कहते हैं, मुझे याद करो तो मैं तुमको स्वर्ग में ले जाऊंगा सिर्फ बाबा का बनना है बाप कहते हैं, मेरी मत पर चलते रहो बाप को तो पोता मेल भी बताना पड़े न बाप को अपने बच्चों का परा रहता है, ना या कितनी कमाई करता है तो बाप को जब बताएंगे तब तो पता पड़े बाब तो जट बताते हैं तुमको वैकुंट का मालिक बनाता हूँ बाबा कहते हैं मैं तो दाता हूँ तुमको देने लिए आया हूँ तुम भी अपना सब कुछ सफल करने वाले हो इसलिए भविश्य के लिए अब बनाना है जो जितना सफल करेंगे उन्हें उतनी बड़ी वैकुंट की बादशाही भी मिलेगी लेंदेन का हिसाब है एक्सचेंज करते हैं पुराने के बदले सब नया देते हैं यह तो फर्स्ट क्लास ग्राहक है एक हाथ दो दूसरे हाथ लो एक कहावत है ना सुबह का साई बाप तो एकदम विश्व का मालिक बनाने आते हैं बाप कहते हैं यह सब कुछ धन माल आदी धूल में मिल जाना है इनको छोड़ो देय सहित दे के सभी संबंधों को भूलो अपने को ट्रस्टी समझो यह सब ईश्वर का दिया हुआ है उनका ही है बाकी शरीर निर्वा अर्थ कर्म तो करना ही है बाबा को मालूम होगा तो र राय देते रहेंगे कहने हैं बाबा मोटर लू अच्छा पैसा है तो भला मोटर लू मकान बनाना है अच्छा भला बनाओ राय देते रहेंगे पैसा है तो खूब मकान बनाओ एरोपलेन में घूमो भला सुखलो बच्चों को ही मत देंगे ना कन्या की शादी के लिए पू भला करा दो, बाप, ब्रहमा हमेशा राइट डाइरेक्शन देंगे, अगर रांग दिया तो रेस्पांसिबुल बाबा, शिवबाबा है, वह तो फिर धर्मराज भी है ना, यह कोई कौमन सत्सन नहीं है, गौड फादरली युनिवरसिटी है, बाप राय देते हैं, बच्चे स्वर्ग के मालिक बनो, श्रीमत पर चलो, देही अभिमानी बनो, वहा के नाम भी कितने सुन्दर होते हैं, बसर्मल आदी नाम वहा होते नहीं, वहार रामचंद्र, कृष्ण चंद्र आदी नाम होते हैं, श्री का टाइटल भी मिलता है, क्योंकि श्रेष्ठ है न, यहां तो कुट्टेबिल्ली सबको श्रीश्री का टाइटिल देते रहते हैं, तो बाप समझाते हैं, यह पुरानी छीची दुनिया है, यह सब खत्म हो जाना है, अभी तुम मेरी श्रीमत पर चलो, श्रीमत भगवत गीता है मुख्य, बाकी वेजशास्त्र आदी तो अनेक है, मन, देवता, शत्रिय तीनो धर्म स्थापन करते हैं, फिर इबराहिम अपना धर्म स्थापन करते हैं, उनका शास्त्र फलाना, अच्छा, वेद किस धर्म का शास्त्र है, कुछ भी पता नहीं, सन्यास धर्म का शास्त्र कोई वेद नहीं है, अगर वेद शास्त्र है तो वह पढ़े फिर गीता क्यों उठाते प्रिश्य लोक सयाने हैं दूसरे धर्म का शास्त्र कभी नहीं लेंगे भारतवासी तो सब को गुरू करते रहेंगे बाबा ने समझाया था जब कोई चार से पांच इकट्थे आए तो हरे को अलग-अलग समझाना चाहिए जैसे पहले तु उनकी नब्स का पता पड़ेगा फांब भराना है क्योंकि हरे की बिमारी अलग-अलग है वैते लोग एक-एक को बुला कर नब्स देखकर दवा देते हैं निश्य करना है हम आत्मा है आत्मा ही सुनती है आत्मा ही पतित बनती है आत्मा को निरलेप कहना यह तो जूट बात है आत्मा जैसा कर्म करती है वैसा फल मिलता है कहते हैं ना इनके कर्म ऐसे किये हुए हैं अभी बाबा हमको कर्म ऐसा अच्छा सिखलाते हैं जो 21 जन्म हम सुखी रहेंगे कर्मों की गती है ना सत्युग में तो कर्म अकर्म हो जाता है विकर्म कोई होता नहीं विकर्म कराने वाली माया ही नहीं होती, राजधानी स्थापन होती है तो जरूर तुम वर्सा तो पाएंगे, करमातीत अवस्था को पाना है, जन्म जन्मांतर के पाप सिर पर है, गंदास नानवा जब तब आदी करने से विकर्म विनाश नहीं हो सकते, विकर्म विनाश योग अगनी से ही ह अन्त में सबका हिसाब किताब चुक्तु होगा, नमबर वार. चुक्तु नहीं होगा तो सजा खानी पड़ेगी. चुक्तु करना है बाप की याद से. याद नहीं करते हैं, तब आत्मा मुर्जाती है. बाप कहते हैं, मेरे को याद नहीं करेंगे तो माया वार करेगी. जितना हो सके याद करो. कम से कम आठ घंते तक याद रहेगी तो तुम पास हो जाएंगे. चार्ट रखो. तुफान तब आते हैं, जब अपने को आत्मा समझ बाप को याद नहीं करते हो. गाते भी हैं, सिमर सिमर सुख पाओ. अंदर सिमर ना है. चुप रहना है. रामराम वा शिवशिव कहना नहीं है. याद से तुम्हारे कलहकलेश मिट जाएंगे. तुम निरोगी बन जाएंगे. सीधी बात है. बाप को भूलने से ही माया का थपड लगता है. बाप कहते हैं, रहो भी भला ग्रिहस्थ व्यवहार में. कदम कदम पर बाबा से राय पूछते रहो. कहा पाप का काम न हो जाए. कन्या ज्यान में नहीं आती है, तो उनको देना ही पड़े. बच्चा अगर पवित्र नहीं रह सकता, तो अपना कमा सकते हैं. वो जाकर शादी करें. कई फिर बाप की मिलकियत पर बड़ा जगरा करते हैं. पूरा समाचाद नहीं देते हैं. वह हुए सौते ले. माते ले जरूर बताएंगे. बाप को समाचाद नहीं देंगे तो बाप कैसे जाने? यहां तुम्हारा चहरा हर्शित्मुख होगा तब वहां भी तुम सदा हर्शित्मुख रहेंगे. बिर्ला मंदिर में लक्ष्मी नारायन का कितना फर्स्ट क्लास चित्र है? परन्तु जानते नहीं कि यह कब आये थे? अभी वहां भारत का राज कहा गया? तुम जाकर समझा सकते हो. पहले थी सतो प्रधान अव्यभिचारी भक्ती. फिर बाद में व्यभिचारी रजो तमो प्रधान भक्ती होती है. आगे तो परमात्मा को बेयंद कहते थे. अभी कहते हैं सब इश्वर ही इश्वर है. इसको तमो बुद्धी कहा जाता है. तो ऐसे नहीं कहना चाहिए कि हमारा मन नहीं लगता. यह तुम क्या कहते हो? बाप को भूलने से ही यह हाल होता है. बाप को याद करो तो खुशी का पारा चड़ा रहेगा. बाप को याद करने से बड़ी भारी कमाई है. सारी रात बाप को याद करो. नींद को जीतने वाले बनो. गाते आए हो बलिहार जाऊ. अब कहते हैं मैं आया हूँ, तो मामे कम याद करो ना. मुझ आत्मा का बाप वहा है उनको याद करना है इनसे ममत्व मिट जाना चाहिए नश्टो मोहा बन एक के साथ बुद्धी लगानी है तो पक्के हो जाएंगे मुझे अब नए घर जाना है पुराने घर से क्या ममत्व रखें नया मकान बनाया जाता है तो फिर पुराने से दिल हट जाती है न बाप कहते हैं देज सहित सब कुछ यहाँ पुराना है अब बाप और वर्से को याद करो इस पढ़ाई से हम प्रिंस प्रिंसेज जाकर बनेंगे सत्युग में सेकेंड में बाबा प्रत्यक शफल देते हैं यहाँ है प्रिंस प्रिंसेज बनने का कॉलेज प्रिंस प्रिंसेज का कॉलेज नहीं यहाँ बनना है फिर प्रिंस के बाद राजा तो जरूर बनेंगे अच्छा बाप दादा, मीठी मीठी मम्मा का सिकील दे बच्चों को याद, प्यार और गुड मौर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते धाला के लिए मुख्यसार एक, भारत को स्वर्ग बनाने की सेवा में अपना तनमंधन स्वाहा करना है बाप का पूरा-पूरा मददगार बनना है दो, यहां हर्शित मुख रहना है किसी भी बात में मुर्जाना नहीं है बाप की याद से सब कलहकलेश मिटा देने है वर्दान अथोरिटी के आसन पर स्थित रह सहजयोगी जीवन का अनुभव करने वाले महान आत्मा भव जैसे स्पीकर की सीट सहज ही ले लेते हो ऐसे अभी सर्व अनुभवों के अथोरिटी का आसन लो अथोरिटी के आसन पर सदा स्थित रहो तो सहजयोगी सदा के योगी, स्वत, योगी बन जाएंगे. ऐसे authority वालों के आगे माया जुकेगी न की जुकाएगी. जैसे हद की authority वाले विशेश व्यक्तियों के आगे सब जुकते हैं. authority की महांता सब को जुकाती है. ऐसे आप महान आत्माएं अनुभवों की अथॉरिटी में रहो तो सब आपे ही जुकेंगे स्लोगन सदा खुश रहना, खुशी का खजाना बाटना और सब में खुशी की लहर फैलाना यही श्रेश्ट सेवा है